हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Target ssc 2020 में। आज हम बात करेंगे Kiran error सीरीज का क्लास नंबर 25 और इससे पहले हम 24 क्लास कर चुके हैं जहां पे हमने 1100 एरर्स हम कर चुके हैं। तो ये हमारा क्लास नंबर रहेगा 25, जहां से हम बात करेंगे एरर नंबर 1101 से। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो Ssc Steno की। तो बात करते हैं 1101, 1101 नंबर का एरर क्या कहता है। A period of 6 years have elapsed since I last saw her. ठीक है, तो एरर बताना 1 2 3 4 कौन से पार्ट में एरर है। देखिए अ पीरियड ऑफ 6 इयर्स, अगर हम इसमें देखें तो प्री पोर्शन है ऑफ, और ऑफ से पहले है हमारा अ पीरियड जो हमारा सब्जेक्ट का काम करेगा, और अ पीरियड है ए लगा है तो सिंगुलर हो जाएगा, और सिंगुलर यानी अ पीरियड के अकॉर्डिंग यहाँ पे हम वर्ब लगाएंगे सिंगुलर। तो यहाँ पे हैव नहीं आएगा, हैव की जगह यूज़ करना पड़ेगा यहाँ पे हैज़ का। तो 1101 का ऑप्शन नंबर सेकंड में एरर हो जाएगा, हैव की जगह हैज़ यहाँ पे यूज़ होगा अ पीरियड के अकॉर्डिंग। बात करते हैं 1102, 1102 नंबर का एरर क्या कहता है। For several years now my newspaper agent has been spelling my name incorrectly. ठीक है, तो फॉर सेवरल, 4 ईयर्स सिंस का रूल कहता है कि वो, आ, सेंटेंस हमारा या तो पास्ट प्रेजेंट के परफेक्ट में या फिर प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस में होना चाहिए, और उसके अकॉर्डिंग रूल के अकॉर्डिंग हैज़ बीन स्पेलिंग ठीक है, आ, परफेक्ट कंटिन्यूस में है, तो यहाँ पे कोई मिस्टेक यहाँ पे नहीं है, नो एरर यहाँ पे रहेगा, आ, 1102 का। ठीक है, तो 1102 नो एरर रहेगा। बात करते हैं 1103 नंबर का एरर हमारा क्या कहता है। ठीक है, it took, it took a, it took her a long time to get off the death of her husband. ठीक है, it took her a long time यानी काफ़ी लंबा टाइम उसे लग जाएगा। ठीक है, जो उसके हस्बैंड की डेथ हुई है उससे उसे बाहर निकलने में या फिर पहली जैसी हालत में वापस आने में, पहला जैसा होने में उसे काफ़ी टाइम लग जाएगा। तो यहाँ पे जो गेट ऑफ यूज़ किया उन्होंने, इसका मतलब होता है कि बिना परमिशन के जब आप लीव लेते हो, छुट्टी लेते हो, तो उसके लिए गेट ऑफ आप यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो लीव विदाउट परमिशन आप कह सकते हो। ठीक है, तो लेकिन यहाँ पे वापस उसी हालत में यानी, आ, डेथ ऑफ हर हस्बैंड, उससे बाहर निकलने के लिए, उसे दोबारा से उसी हालत में आने के लिए वहाँ पे यूज़ करते हैं एक वर्ड हमारा गेट ओवर। ठीक है, गेट ओवर होता है पुरानी स्थिति में वापस आना। ठीक है, तो गेट ओवर यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा गेट ऑफ की जगह। ठीक है, तो ऑफ नहीं आएगा, ऑफ की जगह आप ओवर करोगे, ऑप्शन नंबर सेकंड में मिस्टेक हो जाएगा 1103 का। बात करते हैं 1104 क्या कहता है, it is best to be silent than to speak in anger. तो बताना है 1 2 3 4 क्या पर कौन सा एरर आएगा। ठीक है, it is best to be silent than to speak in anger, यहाँ पे then लगा है, then का मतलब हमारा कंपेयर हो रहा है, कंपेयर हो रहा है, और जो बेस्ट हमारा है सुपरलेटिव है, तो सुपरलेटिव नहीं आएगा यहाँ पे, कंपेरेटिव डिग्री यहाँ पे यूज़ करना पड़ेगा। तो गुड होता है, उसकी कंपेरेटिव डिग्री यहाँ पे आ जाएगा हमारा बेटर, it is better यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा, it is better to be silent than to speak in anger. तो to be and to speak बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे then था तो then हमारा कंपेरेटिव को बताता है, तो यहाँ पे बेस्ट नहीं आएगा, यहाँ पे इसका कंपेरेटिव डिग्री यानी बेटर यहाँ पे यूज़ करना पड़ेगा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर 1 में मिस्टेक हो जाएगा 1104 का।
बात करते हैं एरर नंबर 1105 क्या कहता है, his father is disgusted against him for his addiction to drink, ठीक है। तो बताना कौन से पार्ट में एरर है। His father is disgusted, और डिसगस्ट के साथ हम यूज़ करते हैं प्रीपोजिशन विद का, ना कि अगेंस्ट का। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि डिसगस्ट के साथ प्रीपोजिशन विद यूज़ करते हैं। तो ऑप्शन नंबर सेकंड में यहाँ पे अगेंस्ट नहीं आएगा, अगेंस्ट की जगह यूज़ करना पड़ेगा विद का। एक और इंपॉर्टेंट बात, आप में से कोई भी नया हो तो टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करना, उसका लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में। और इससे पहले की सभी वीडियो यानी क्लास 24 आपको मिल जाएंगी प्लेलिस्ट में एरर वाले सेक्शन में जाके। बात करते हैं 1106 क्या कहता है, on being called all of us entered into the room. Entered के साथ इनटू यूज़ नहीं करते हैं जब तक कि मोशंस की बात नहीं होती है, ठीक है। तो एंटर्ड के बाद कभी भी अगर इनटू यूज़ होता है तो वो चीज़ हमारा रॉन्ग माना जाएगा, ठीक है। तो on being called all of us entered into the room नहीं आएगा, एंटर्ड द रूम बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर थर्ड में मिस्टेक हो जाएगा, एंटर्ड के बाद यहाँ पे जो इनटू है वो यहाँ से हट जाएगा, बाकी सेंटेंस हमारा सही हो जाएगा। 1107 नंबर का एरर क्या कहता है, आई वेटेड। कोई भी पार्ट में कोई भी एरर में डाउट होता है तो उस चीज़ को कमेंट में ज़रूर यहाँ पे बताना, क्योंकि कमेंट में उस क्वेश्चन नंबर को ज़रूर यहाँ पे, आ, कमेंट कर देना, ताकि लास्ट में जब डाउट क्लास आपकी रहेगी एरर की तो वहाँ पे उन सभी जितने भी डाउट वाले क्वेश्चन हैं उन्हें दोबारा से हम करेंगे और वहाँ पे वो चीज़ सभी वो क्लियर हो जाएगा आपका डाउट, ठीक है। तो 1107 का क्या कहता है error number, I waited for you but you never turn up, ठीक है। I waited for you but you never turn up, कोई गलती नहीं है, कोई मिस्टेक नहीं है, बिल्कुल सही है, नो एरर यहाँ पे रहेगा 1107 में, कोई मिस्टेक नहीं है। 1108 क्या कहता है, he learn the alphabets at the age of 4। बहुत ही सिंपल सा एरर है, he learn the alphabet. Alphabets हमारा अनकाउंटेबल होता है और इसके साथ अनकाउंटेबल नाउन जितने भी होते हैं हमारे साथ, हमारे जितने भी अनकाउंटेबल नाउन हैं उनके साथ ना तो हम एस यूज़ करते हैं ना ही ई एस यूज़ करते हैं। फॉर एग्जाम्पल बहुत सारे यहाँ पे एग्जाम्पल देंगे, तो जैसे हमारा सीनरी होता है, मशीनरी होता है, बहुत ज़्यादा जो आते हैं, लगेज होता है, इक्विपमेंट होता है, ज्वेलरी होता है, मिसचीफ्स होता है, ठीक है, स्टोन्स होता है, एक इसके बाद काफ़ी और भी होते हैं जो कि हमारे रिपीट होते रहते हैं, उन्हीं में एक अल्फ़ाबेट भी है जिसमें हम एस नहीं लगाते हैं। तो यहाँ पे अल्फ़ाबेट्स, अल्फ़ाबेट्स नहीं आएगा, अल्फ़ाबेट आएगा, एस यहाँ से रिमूव हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सेकंड में मिस्टेक हो जाएगा 1108 का। क्वेश्चन नंबर 1109 क्या कहता है, beside writing is my hobby, I had ideas for a couple of short stories that needed further thought, ठीक है। I had ideas couple of short story that needed, uh, that needed further thoughts. इसके बाद लाइन ये वाली आएगी बिसाइड्स। बिसाइड्स यहाँ पे देखिए, बिसाइड एक होता है हमारा बिसाइड ये वाला एस आई डी ए वाला, और एक होता है B E S I D E S, ठीक है। बिसाइड्स इसका मतलब होता है बाय द साइड ऑफ, किसी के बगल में आप हो तो किसी के साइड में हो तो उसके लिए बी साइड यूज करते हैं।
और जो बी साइड यानी एस वाला होता है उसका मतलब होता है अतिरिक्त यानी इसके अलावा। तो कि इन सभी बात के अलावा यानी ये जितनी भी चीज़ें उन्होंने सेंटेंस में इससे पहले फॉर बिसाइड से पहले बोली है, ये सभी के अलावा उसकी जो हॉबी है वो क्या है, राइटिंग, ठीक है, राइटिंग इज़ माई हॉबी। इसके अलावा राइटिंग जो है उसकी हॉबी भी है। तो बिसाइड्स यहाँ पे आएगा ना कि बी साइड आएगा, ठीक है। इसके अतिरिक्त वो कह रहा है कि राइटिंग जो है उसकी हॉबी है, तो बी साइड्स बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर वन में मिस्टेक हो जाएगा, बी साइड की जगह बिसाइड्स बहुत बार ये आता है। इलेवन वन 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 जीरो क्या कहता है, he recommended my case with the supervisor. बहुत ही सिंपल है, किसी को रिकमेंड करना तो रिकमेंड टू, किसे रिकमेंड टू यूज़ करते हैं ना कि विद यूज़ करते हैं। तो he recommend my case to the supervisor होगा ना कि with the supervisor. Recommend to करना तो यहाँ पे विद नहीं आएगा, टू आएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड में मिस्टेक आ जाएगा, विद की जगह टू यहाँ पे यूज़ करना पड़ेगा। इलेवन इलेवन नंबर का एरर क्या कहता है, her knowledge in English gives her great advantage over me. उसकी जो नॉलेज है किस चीज़ की, इंग्लिश इंग्लिश में नहीं, उसकी जो इंग्लिश की नॉलेज है वो उसे बहुत ज़्यादा एडवांटेज देती है मेरे मुकाबले, ठीक है, मेरे से। तो ग्रेट एडवांटेज उसे मिलता है किस चीज़ का, उसकी जो नॉलेज है इंग्लिश की, ठीक है। तो हिज हर नॉलेज इन नहीं आएगा यहाँ पे, अगर इन की जगह ऑफ यूज़ करते हैं तो सेंटेंस थोड़ा मीनिंगफुल यहाँ पे बन जाएगा, ठीक है। इन से हमारा मीनिंगफुल नहीं बन रहा है तो यहाँ पे इन की जगह ऑफ यूज़ कर सकते हो, ठीक है। हर नॉलेज ऑफ इंग्लिश, ठीक है, her knowledge of English gives her great advantage over me. तो ऑप्शन नंबर वन में इनकी जगह आप यूज़ कर सकते हो ऑफ का। Question number one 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 two, ग्यारह सौ बारह नंबर का क्वेश्चन क्या कहता है, he was very kind enough to invite me. He was very kind enough, या आप वेरी और इनफ दोनों एक साथ नहीं आएंगे, दोनों का मीनिंग लगभग सेम है। या तो आप वेरी काइंड बोलो या फिर काइंड इनफ बोलो, और वेरी और काइंड, वेरी और इनफ तो एक साथ हमारा वैसे ही हमारा गलत हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे सेंटेंस ऑप्शन नंबर सेकंड में एरर हो जाएगा। या तो आप बोलो he was very kind to invite me, या आप बोलो he was kind enough to invite me. तो ऑप्शन नंबर सेकंड में मिस्टेक हो जाएगा। वन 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 थ्री, ग्यारह सौ तेरह नंबर का एरर क्या कहता है, police reports claim that substantial seizure of cocaine have been made in the last two months. तो क्या यहाँ पे एरर है बताना, one two three four. Police reports claim that substantial seizure of cocaine, of यानी प्रीपोजिशन, उससे पहले है हमारा सब्सटेंशियल सीजर जो हमारा काम करेगा एक सब्जेक्ट का, और ये चीज़ है हमारा सिंगुलर, सिंगुलर है हमारा सब्जेक्ट, तो यहाँ पे जो हैव आएगा वो हमारा रॉन्ग हो जाएगा, हैव की जगह यूज होगा हैज़ का, क्योंकि हमारा जो सब्सटेंशियल सीजर है वो हमारा हो गया सिंगुलर। तो ऑप्शन नंबर सेकंड में मिस्टेक है, हैज़ बीन मेड बिल्कुल राइट हो जाएगा वन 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 थ्री का। Question number eleven one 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 four, every conceivable race and nationality had its share of suffering in the world wars. बताना कौन से पार्ट में एरर है। Every conceivable race and nationality had its share of suffering in the world war, ठीक है। जो यहाँ पे शेयर्ड यूज करा है ये हमारा है एडजेक्टिव, ऑफ से कनेक्ट है, एडजेक्टिव बिल्कुल गलत हो गया। ऑफ इसके बाद है तो यहाँ पे कनेक्ट होना चाहिए था नाउन, ठीक है, तो यहाँ पे नाउन आएगा और नाउन इसका होता है S H E R E share, तो यहाँ पे नाउन की जरूरत है ना कि हमारा एडजेक्टिव फॉर्म की, तो इट्स शेयर ऑफ सफरिंग होगा, ठीक है। तो ऑफ से कनेक्ट है तो नाउन यहाँ पे चाहिए ना कि एडजेक्टिव चाहिए, तो शेयर तो हमारा वैसे ही नहीं आएगा, तो इसकी जगह हम यूज़ कर सकते हैं शेयर यानी एक नाउन का, नाउन फॉर्म का। तो यहाँ पे डी यहाँ से हटा दो, बाकी सही है, ठीक है। इट्स शेयर ऑफ सफरिंग बिल्कुल राइट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सेकंड में मिस्टेक था यहाँ पे। वन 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 फाइव क्या कहता है, द रीज़न, बहुत बार इस टाइप का एरर आया, the reason Janet came dressed as Lady Gaga was because she had been told it was a costume party, ठीक है। तो बताना वन टू थ्री फोर कौन से पार्ट में एरर है। द रीज़न, देखिए सेंटेंस में स्टार्टिंग में द रीज़न यूज़ करा है, ठीक है, आगे जाके उन्होंने बिकॉज यूज करा, यानी सेम मीनिंग के दो वर्ड इन्होंने यहाँ पे यूज़ करे, एक रीज़न भी कर दिया और बिकॉज, दोनों का मीनिंग सेम है, तो सेम मीनिंग के दो वर्ड एक सेंटेंस में दो बार यूज़ नहीं करेंगे, रीज़न हम एक ही बार बताएंगे। तो यहाँ से जो बिकॉज है उसकी जगह आप यूज़ कर सकते हो डैट का, ठीक है, यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं डैट का वन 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 फाइव में, तो एरर हो जाएगा हमारा कौन से पार्ट में, थर्ड सेकंड पार्ट में, ठीक है, क्योंकि द रीज़न हम बोल चुके हैं, एक बार रीज़न यूज़ कर सकते हैं, तो बिकॉज हम यूज़ नहीं करेंगे, दोनों का मीनिंग सेम हो जाएगा। तो यहाँ पे बिकॉज की जगह दूसरा वर्ड हम डैट यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, that she had been told it was a costume party. Option number second में मिस्टेक हो जाएगा। वन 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 सिक्स क्या कहता है, the path to the famous church passes through a forest, ठीक है, the path to a to the famous church, ठीक है, टू या टुवर्ड्स सही है, the path to the famous church passes through a forest, ठीक है, नो नो एरर, कोई गलती नहीं है, सही है। वन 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 सेवन क्या कहता है, a first European, a first European sailor, ठीक है, who came to India was Vasco da Gama. The a first European sailor, ordinal number जितने भी होते हैं one two three four first, sorry ordinal number first second third fourth ये वाले, और कार्डिनल होते हैं वन टू, तो ऑर्डिनल नंबर से पहले हम आर्टिकल दा का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, करते हैं। तो ऑर्डिनल नंबर से पहले आर्टिकल यूज़ होगा दा का, द फर्स्ट यूरोपियन सेलर हम यूज़ करेंगे, ठीक है, the first European sailor who came to India was Vasco da Gama. तो ऑर्डिनल नंबर से पहले आर्टिकल दा का यूज़ होता है, ठीक है। वन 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 सेवन का ऑप्शन नंबर वन में मिस्टेक था। वन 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 एट क्या कहता है, the trek is difficult but it is far worth the endeavour, ठीक है, बहुत अच्छा एरर है। The trek is difficult but it is far worth, far हम वर्थ यूज़ नहीं करते हैं, एक और अच्छा वर्ड इसके जगह हम यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे, वेल वर्थ, ठीक है, वेल वर्थ, तो फार की जगह हम यूज़ कर सकते हैं वेल वर्थ। फार एक टाइप से डिस्टेंस को बताता है, तो उस टाइप से भी ये यहाँ पे यूज़ करना सही नहीं है, एक मीनिंगफुल सेंटेंस नहीं देगा। तो हम अगर फार की जगह यूज़ करते हैं वेल वर्थ तो हमारा सेंटेंस सही हो सकता है, ठीक है, तो हमारे यहाँ पे सही हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सेकंड में आप यूज़ कर सकते हो फार की जगह वेल का, वेल वर्थ आपका वेल वर्थ द एंडेवर हमारा बिल्कुल राइट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सेकंड वन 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 एट का सेकंड में मिस्टेक हो जाएगा।
वन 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 नाइन क्या कहता है, what can, what man can die better than serving his country, his country, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगा है, क्वेश्चन मार्क लगा है नहीं, या तो क्वेश्चन मार्क स्टार्टिंग में देखिए what man तो वैसे ही गलत हो गया, what man can die तो वैसे ही हो गया हमारा गलत। यहाँ पे हम इस चीज़ की जगह what man तो वैसे ही हमारा मीनिंग नहीं दे रहा, आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं हाउ, उसके बाद यूज़ करेंगे हाउ यानी क्वेश्चन मार्क वर्ड, फिर can, how can, और फिर हमारा मैन डाई होना चाहिए, यानी मैन जो है कैन के बाद आना चाहिए, तभी यहाँ पे क्वेश्चन मार्क ये बनेगा, ठीक है। इंट्रोगेटिव अगर बनाना है तो एक तो what man तो वैसे ही गलत हो जाएगा मीनिंग के अकॉर्डिंग, यहाँ पे how can man die बिल्कुल सही हो जाएगा, फिर यहाँ पे सेंटेंस हमारा इंट्रोगेटिव बन जाएगा, तो ऑप्शन नंबर वन में मिस्टेक हो जाएगा। ग्यारह सौ बीस नंबर का एरर क्या कहता है, the teacher prevented the boys to go there, prevented the boys to go there, prevent के साथ हम यूज़ करते हैं प्रीपोजिशन फ्रॉम का, प्रिवेंट के साथ फ्रॉम का, और उसके बाद अगर प्रीपोजिशन फ्रॉम यूज़ कर दिया तो उसके बाद हम जेरंड फॉर्म का यूज़ करते हैं, ठीक है। The teacher prevented the boys from, और उसके बाद गो नहीं आएगा, फ्रॉम गोइंग there, ठीक है, फ्रॉम गोइंग there बिल्कुल यहाँ पे राइट हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर थर्ड में मिस्टेक हो जाएगा, प्रिवेंट के साथ बहुत बार आ चुका है कि प्रीपोजिशन हमारा फ्रॉम यूज़ होता है, याद रखना। और इसके बाद जेरंड फॉर्म का बात करते हैं इलेवन टू वन, ग्यारह सौ इक्कीस नंबर का एरर क्या कहता है, ठीक है। The book, the book being written in simple language is suitable for children as it contains many good advices. बहुत ही सिंपल सा एरर है। The book being written in simple language is suitable for children as it contains many good advices. Advice भी हमारा एक अनकाउंटेबल है, अनकाउंटेबल है तो इसमें हम एस यूज़ नहीं करते हैं, बहुत बार आ चुका है, एडवाइसेस नहीं होगा, खाली एडवाइस यूज़ होगा, ठीक है, एडवाइस यहाँ पे यूज़ होगा, तो ऑप्शन नंबर थर्ड में मिस्टेक हो जाएगा, एडवाइसेस की जगह एडवाइस यूज होगा। ग्यारह सौ बाईस नंबर का एरर क्या कहता है, you are the man who have spoiled it, ठीक है, you are the man who have spoiled it, relative pronoun who which that के बाद हमारा वर्ब डिपेंड करता है उसके पहले हमारा सब्जेक्ट पे, उससे पहले the man, the man है हमारा सिंगुलर, जब ये चीज़ सिंगुलर है तो इसके बाद हमारा वर्ब भी सिंगुलर यूज होगा, तो यहाँ पे हैव नहीं आएगा, हैव की जगह यूज करना पड़ेगा हैज़ का, you are the man who has spoiled it, यानी ऑप्शन नंबर सेकंड में एरर हो जाएगा ग्यारह सौ बाईस का। वन वन टू थ्री क्या कहता है, every day new inventions is made for the good of humanity. Every day प्रतिदिन न्यू इन्वेंशन, नए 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 आविष्कार होते हैं, किस लिए, मानवता की भलाई के लिए या अच्छाई के लिए आप कह सकते हो। तो यहाँ पे न्यू इन्वेंशंस होते हैं, आविष्कार होते हैं, तो आविष्कार न्यू इन्वेंशन हो गया हमारा प्लूरल, प्लूरल है हमारा सब्जेक्ट, तो वह भी आना चाहिए था यहाँ पे प्लूरल, तो यहाँ पे आर आएगा और आर के बाद यहाँ पे मेक तो बिल्कुल ही नहीं आएगा, मेक की जगह आप यूज़ कर सकते हो मेड का, are made for the good of humanity, option number second में हो जाएगा हमारा मिस्टेक वन वन टू थ्री का।
क्वेश्चन नंबर 1124 आज का क्या कहता है, ठीक है, all works of creating writing have aesthetics appeal, बहुत ही अच्छा एरर है। All works of creating writing have aesthetic appeal, ठीक है, दो एक वर्ड होते हैं, ये एक होता है आस्थेटिक यानी बिना एस वाला, और दूसरा होता है आस्थेटिक्स जिसमें लास्ट में हमारा एस लगा होता है। दोनों के मीनिंग में थोड़ा सा हमारा चेंज, चेंज है। यहाँ पे जो एस्थेटिक्स है एस वाला, इसका मतलब होता है द ब्रांच ऑफ फिलोसफी, यहाँ पे इसका मीनिंग अलग हो गया, the branch of philosophy. But जो विदाउट एस वाला होता है यानी एस्थेटिक वाला जो होता है, एस को हटा दे तो इसका मतलब होता है सौंदर्य संबंधी, या फिर आप कह सकते हो कि concern with beauty and art. तो यहाँ पे वो राइटिंग की बात कर रहा है, क्रिएटिव राइटिंग की वो तारीफ कर रहा है या अप्रिशिएट कर रहा है किसी चीज़ को, आ, तो उसके लिए अप्रिशिएशन ऑफ आर्ट या कह सकते हो ब्यूटी के लिए, तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं एस्थेटिक यानी विदाउट एस वाला, ठीक है। तो थोड़ा सा इस चीज़ को देख लेना कि एस लग जाता है तो थोड़ा सा मीनिंग उसका चेंज हो जाएगा और विदाउट एस वाले का मीनिंग अलग हो जाएगा, ठीक है। तो अप्रिशिएशन ऑफ ब्यूटी, तो इसके लिए हम एस्थेटिक यूज़ करते हैं, ना कि एस वाला यूज़ करते हैं। तो ऑप्शन नंबर थर्ड में मिस्टेक हो जाएगा, एस्थेटिक अपील आएगा, ठीक है, ना कि एस वाला। 1125 क्या कहता है, I and my wife were declare the best couple at the party. I and my wife were declare, ठीक है, सेंटेंस है, पॉजिटिव सेंस दे रहा है, पॉजिटिव पॉजिटिव सेंस है, तो यहाँ पे हम, आ, जो, आ, पर्सन, तीनों पर्सन का जो सीक्वेंस होता है, क्रम होता है, वो होता है सेकंड पर्सन पहले आता है, फिर थर्ड पर्सन, फिर फर्स्ट पर्सन। अब यहाँ पे हमें दे रखे हैं दोनों, हमारा एक थर्ड पर्सन दिया है और एक फर्स्ट पर्सन, यानी सेकंड नहीं है, तो पहले थर्ड पर्सन आएगा और फिर हमारा फर्स्ट पर्सन। तो my wife पहले आएगा और आई हमारा बाद में आएगा। तो my wife and I were declare the best couple at the party. Option number 1 में मिस्टेक हो जाएगा 1125 का। बात करते हैं 1126 क्या कहता है, the author said during the press conference that there were two further further volumes to be published, ठीक है। The author said during the press conference that there were two further, दो अच्छे वर्ड हैं जो कि काफ़ी बार आता है, एक होता है F A R T H U R और दूसरा होता है F U R T H E R, further और फार्दर। जो फार्दर होता है एफ ए आर, ये तो हमारा डिस्टेंस के लिए यूज़ करते हैं, एफ ए आर वैसे भी फार मतलब डिस्टेंस के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। लेकिन अगर हमें अतिरिक्त की बात करनी हो तो उसके लिए अतिरिक्त इसके अलावा, तो उसके लिए हम फर्दर यूज़ करते हैं। तो ये डिस्टेंस को बता रहा है, लेकिन फर्दर वॉल्यूम्स की यहाँ पे अतिरिक्त यहाँ पे यूज़ होगा हमारा further, F U R T H E R वाला, ठीक है। तो दोनों में अंतर याद रखना, एफ ए आर वाला डिस्टेंस को और एफ यू आर वाला अतिरिक्त या इसके अलावा या फिर इन एडिशन कह सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर थर्ड में मिस्टेक आएगा, फार्दर नहीं फर्दर है यहाँ पे यूज होगा। क्वेश्चन नंबर 1127 क्या कहता है, he was not able to concentrate because of the continual music being played next door. बताना है 1 2 3 4 कौन से पार्ट में एरर है। वह कंसंट्रेट नहीं कर पा रहा था, क्यों? क्योंकि लगातार जो, आ, गाना था, जो म्यूजिक था वो बज रहा था, लगातार म्यूजिक चल रहा था, तो उसकी वजह से वो कंसंट्रेट नहीं कर पा रहा था। देखिए कंटिन्यूअल होता है, ठीक है, कंटिन्यूअल होता है। दूसरा होता है हमारा कंटिन्यूअस, ठीक है। कंटिन्यूअल और कंटिन्यूअस में क्या होता है, कंटिन्यूअल मतलब होता है रुक रुक के आप कह सकते हो, ठीक है, मतलब रिपीट होता रहता है जो बार बार, ठीक है। लेकिन कंटिन्यूअस मतलब होता है बार बार चल रहा है, ठीक है। अगर वो रुक रुक के यहाँ पे नहीं आ रहा, वो कंसंट्रेट नहीं कर पा रहा है, क्यों? क्योंकि लगातार म्यूजिक चल रहा है। कंटिन्यूअस यहाँ पे आएगा, ना कि कंटिन्यूअल, ठीक है। तो कंटिन्यूअल और कंटिन्यूअस में चेंज यही, अंतर यही है कि कंटिन्यूअल में होता था रुक रुक के कोई चीज़ चलना, और कंटिन्यूअस मतलब लगातार चलना। तो कंटिन्यूअस म्यूजिक चल रहा था तो उसकी वजह से वो कंसंट्रेट नहीं कर पा रहा था, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड में कंटिन्यूअस, ठीक है, ना कि कंटिन्यूअल। 1128 क्या कहता है, error number 1128, still waters run deep, ये हमारा एक फ्रेज स्टेटमेंट है, जनरल स्टेटमेंट, जो कि आपका यूनिवर्सल ट्रूथ भी आप कह सकते हो, फ्रेजेस हो गया। तो यहाँ पे कोई एरर नहीं है, नो एरर इसमें रहेगा। स्टिल वाटर्स रन डीप बिल्कुल सही है, ठीक है। 1129 क्या कहता है, the job is under the direct of mister Jones. जो जॉब है अंडर द डायरेक्ट नहीं आएगा, अंडर द डायरेक्शंस आएगा, ठीक है। The job is under the directions of mister Jones, ठीक है। ऑप्शन नंबर सेकंड में डायरेक्ट की जगह डायरेक्शंस आएगा। बहुत ही यहाँ पे सिंपल सा ये एरर था, ठीक है। आज का एरर नंबर 1130 और आज का एरर नंबर लास्ट, ये हमारा आ, काफ़ी टाइम के बाद का वीडियो था एरर। अब हम कंटिन्यू यहाँ पे आ, जो भी हमारा रह गया है किरण में उस चीज़ को हम कंप्लीट करेंगे। कोशिश करूँगा कि कम टाइम में नेक्स्ट ईयर नेक्स्ट जो एग्जाम है उससे काफ़ी उससे पहले पहले काफ़ी कुछ करा दूँ, कोशिश कर रहा हूँ। बाकी देखते हैं क्या होता है, ठीक है। सपोर्ट आप करते रहिए और इतना ज़्यादा आपने सपोर्ट किया अब तक, इसी तरह कंटिन्यू सपोर्ट करते रहिए। बाकी मेरी भी कोशिश रहेगी कि मैं जितना ज़्यादा हो सका हो सके उतनी ज़्यादा मैं वीडियो यहाँ पर अपलोड करूँ, उतनी ज़्यादा वीडियो बनाऊँ, ठीक है। तो बात करते हैं वन वन थ्री जीरो क्या कहता है, When the stranger saw me, saw me, he seemed to recognize me and asked me what was my name. What, what was my name? Simple सा है। When the stranger saw me, ठीक है, and he seemed to recognize me, जब stranger यानी कोई अनजान था, उसने मुझे देखा था तो आ, और क्या कर रहा था, पहचानने की कोशिश कर रहा था और मुझसे पूछा कि मेरा नाम क्या है, और मुझसे पूछा मेरा नाम क्या है या क्या था, पास्ट की बात बता रहा है, तो उससे उसने नाम पूछा था, तो ये वो चीज़ बता रहा है। देखिए डब्ल्यू एच वर्ड है, तुरंत बाद वर्ब आ गया तो क्वेश्चन मार्क यानी इंट्रोगेटिव सेंटेंस है नहीं, तो व्हाट के बाद तो वॉज वैसे नहीं आएगा, तो what was नहीं आएगा, what my name, और उसके बाद जो वॉज है वो लास्ट में आ जाएगा क्योंकि इंट्रोगेटिव नहीं है, ये सिंपल सा सेंटेंस है। तो यहाँ पे वॉज की जो पोजीशन है वो गलत है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड में क्या करना है, व्हाट वॉज माई नेम नहीं, व्हाट माई नेम वॉज, ठीक है, जो वॉज है वो लास्ट में आ जाएगा, ठीक है, सिंपल सेंटेंस है। वन वन थ्री वन का एरर आप सभी को बता, आंसर आप सभी को कमेंट में बताना है, और हर एक जो भी सीरियस है अपने एग्जाम को लेकर तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा जो भी आपको लग रहा है। बाकी नेक्स्ट वीडियो में हम उस चीज़ को क्लियर करेंगे, मैं बता दूंगा कि किस पार्ट में एरर है।
My lawn which is overgrown needs weeding. तो आपको बताना है कि वन टू थ्री फोर में किस पार्ट में एरर है। साथ में आपको कमेंट में ये भी बताना है कि कौन से क्वेश्चन नंबर में आपको डाउट है, ताकि हम लास्ट में जो डाउट क्लास होगा वहाँ पे उस चीज़ को हम क्लियर कर लेंगे। यानी जितने भी डाउट वाले आपके क्वेश्चन हैं उन सभी को एक ही वीडियो में दोबारा से हम डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो वन वन थ्री वन मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाकी इसी तरह सपोर्ट करते रहे और आप में से कोई भी नए हो, इससे पहले की क्लासेस नहीं देखी तो सभी क्लास आपको मिल जाएंगे प्लेलिस्ट में ट्वेंटी फोर वीडियोज़। और इसके बाद धीरे धीरे हमारा जो भी हमारा topic wise errors and improvement fill up या फिर ईडियम्स या फिर सेनो एन टू, इन सभी को हम धीरे धीरे क्लियर करते हुए चलेंगे, ठीक है, कंप्लीट कर देंगे। और एग्जाम से पहले कोशिश रहेगी कि सभी हो जाएं, बाकी सपोर्ट आपका रहता है तो अच्छी बात है, ठीक है। बाकी ऑल द बेस्ट एग्जाम के लिए, और जिसका भी एग्ज़ाम अभी हुआ है या जिसका होगा उन सभी को ऑल द बेस्ट, ताकि जिसका हुआ है वो भी कंटिन्यू प्रिपरेशन को जारी रखो और जिनका होना है तो वो तो और ज़्यादा मेहनत करो। बाकी धन्यवाद, शुक्रिया इतना ज़्यादा सपोर्ट करने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है, धन्यवाद आपको।